राधे राधे। आज हम बात करने वाले हैं कि हम SBI बैंक के अंदर कैसे Right issue के अंदर या IPO में अप्लाई करते हैं। पूरा लाइव देखेंगे कि SBI Net Banking की हेल्प से हम Right issue के अंदर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपको स्क्रीन जो शो हो रही है ये SBI की नेट बैंकिंग की ऑनलाइन स्क्रीन है। इसमें आप कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपको फिर लॉगिन आईडी डिटेल्स भर के अपनी अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। अकाउंट लॉगिन होने के बाद में आपको जो फ्रंट पेज शो होगा, पहला पेज, वो आपके सामने स्क्रीन पे आ चुका है। अब यहाँ में आपके ऊपर दिख रहा होगा my account and profile, payment and transfer, bill payment, deposit and investment, e tax, e services. तो ये जो आपको दिख रहा है ना ऊपर ऊपर ई सर्विसेज, आपको इस पे क्लिक करना है। अब आपके पास ये सब फीचर खुल जाएंगे। इन फीचर्स के अंदर आपको डीमेट एंड ASBA का जो फीचर्स है ना, ये आपको दिख रहा होगा demat and ASBA application supported by blocked amount services, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में अब आपके पास ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इस स्क्रीन के अंदर आपको ASBA सर्विसेज IPO वाले के अंदर IPO या इक्विटी राइट्स, इस पे क्लिक करना है। यहीं पे आप IPO या फिर Right issue दोनों अप्लाई कर सकते हो। इस पे क्लिक करने के बाद में आपसे ये एक्सेप्ट यहां पे क्लिक करना होगा आपको। अब आपके सामने जो भी उस टाइम फ्रेम में जब आप देख रहे हो, जो भी उस टाइम फ्रेम के अंदर Right issue और IPO ओपन चल रहे होंगे ना, उन सबके नेम आपके सामने आ जाएंगे। जैसे अभी की बात करें तो कुछ IPO ओपन चल रहे हैं और कुछ Right issue ओपन चल रहे हैं। तो यहां पर देखिए जैसे केपी ग्रीन एनर्जी, ये IPO एक ओपन चल रहा है, साउथ इंडियन बैंक का Right issue ओपन चल रहा है, क्रिस्टल इंटीग्रेटेड का IPO ओपन चल रहा है। ऐसे काफी सारे यहाँ पे नाम दिख रहे हैं। साथ में इनकी IPO की ओपन डेट कब है, क्लोज डेट कब है, ये भी सब यहाँ मेंशन कर रखी है। या Right issue की ओपन डेट कब है, क्लोज कब होगा, वो मेंशन करा हुआ है। ऊपर आपको दिख रहा है IPO हिस्ट्री, इसमें क्लिक करने पे आपको दिख जाएगा कि आपने पिछले कितने चीजों में अप्लाई कर रखा है। जैसे हम मान लेते हैं अभी हम साउथ इंडियन बैंक वाले Right issue के अंदर अप्लाई करते हैं, तो मैं south Indian bank right issue वाले पे क्लिक करके गो, नीचे गो पे क्लिक कर दूंगा। अब मेरे सामने ये आ चुका है। ऊपर पहले कैटेगरी वाले सेक्शन में आपको चूज करना है शेयर होल्डर, क्योंकि Right issue के अंदर आप उसके शेयर होल्डर हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहां क्लिक करना है आपने शेयर होल्डर के ऊपर। फिर उसके बाद आपको नीचे दिख रहा है एप्लीकेंट नेम। अब अगर आपने अपने SBI Net Banking के अंदर डीमेट अकाउंट नंबर जो है उसको ऐड कर रखा है तो आप यहां पे सिलेक्ट रजिस्टर्ड एप्लीकेंट के अंदर जाके वो डीमेट अकाउंट नंबर चूज कर लेना। अगर आप फर्स्ट टाइम ये काम कर रहे हो, आप IPO में अप्लाई नहीं करते हो, Right issue में अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है, तो आपको उसके नीचे लिखा हुआ है ना, if you don't have added applicant please click here to add new applicant. तो यहां पे आपको क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक करने के बाद में आपको अपना डीमेट अकाउंट नंबर, आपका पैन और आपका नाम भर के वहां पे एप्लीकेंट जो आपका डीमेट अकाउंट है उसको ऐड करना पड़ेगा उसके अंदर। तो यहां पे आपको एप्लीकेंट नेम के अंदर वो ऐड करने के बाद में सिलेक्ट रजिस्टर्ड एप्लीकेंट के अंदर आपको आपका नाम शो हो जाएगा।
आपका अकाउंट जहां भी है, Zerodha में है, अपस्टॉक्स में है, एंजल में है, जहां भी है, आप उसको यहाँ पे ऐड आराम से कर सकते हो। ऐड करने के बाद में आपको वहां पे सिलेक्ट रजिस्टर्ड एप्लीकेंट के अंदर आपको उसको चूज कर लेना है। वो चूज करने के बाद में आपका एप्लीकेंट नेम, पैन नंबर, ये सब अपना फिल हो जाएगा। उसके बाद में आपको नीचे यहां भरना है बिड वन के अंदर क्वांटिटी भरनी है। क्वांटिटी कितनी होगी, जितने शेयर आपके पास होंगे Right issue के लिए, जितने शेयर आपके पास आर ही शेयर है, जैसे हम बात कर रहे हैं साउथ इंडियन बैंक के बारे में, तो आपके पास 14 मार्च जो इसका लास्ट ट्रेडिंग डे था, उस दिन जितने भी आपके पास अकाउंट में आर ही शेयर थे वो आप यहां भर देंगे। प्राइस में आपके पास बाईस रुपए आ जाएगा अपने आप, जितनी भी वैल्यू बनेगी आपके, जितनी भी अमाउंट बनेगी, मान लेते हैं आपके पास हजार शेयर थे तो हजार गुना बाईस ये बन गया बाईस हजार रुपए। तो बाईस हजार रुपए आपको यहाँ पे आ जाएगा और आपको फिर नीचे उसके अंदर सबमिट कर देना है। सबमिट करने से आपके अकाउंट के अंदर बाईस हजार रुपए ब्लॉक हो जाएंगे और आपका ये एप्लीकेशन जो है Right issue का ये लग जाएगा। ध्यान रखना, इसको लगाने के बाद में ना अगर आपको चेक करना हो कि मेरा जो स्टेटस है वो हुआ है नहीं हुआ, तो आपको ऊपर दिख रहा है IPO हिस्ट्री, इसके अंदर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है साउथ इंडियन बैंक वाला वो लग चुका है, ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अभी ये अमाउंट ब्लॉक हो जाएगा, आपके अकाउंट में ब्लॉक हो जाएगा, बट जिस दिन आपको ये अलॉटमेंट मिलेगा, आपको शेयर मिलेंगे, उस दिन ये अमाउंट आपके अकाउंट से कट हो जाएगा और आपको अकाउंट में, डीमेट अकाउंट में आपके शेयर आ जाएंगे। ठीक है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट डेट्स का ध्यान हमेशा रखना चाहिए कि ये IPO है या SME IPO है या फिर Right issue है, जो भी है ये क्लोज और ओपन कब कब हो रहे हैं। आई होप आपको ये पूरा प्रोसेस क्लियर हो गया होगा। कुछ भी दिक्कत हो तो आपको ऊपर स्क्रीन के ऊपर मेरा WhatsApp नंबर शो हो रहा है, आप वहां मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरी टीम या मैं खुद आपको हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आप इस तरह SBI Net Banking की हेल्प से IPO और Right issue के अंदर अप्लाई कर सकते हो। वीडियो को प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये जानकारी टाइम से पहुंच जाए। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लेना, क्योंकि यहां आपको सभी IPO रिव्यू, कॉर्पोरेट एक्शन की जानकारी टाइम से शेयर कर दी जाती है। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.